नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे charcoal is better fuel than wood की। जो Charcoal है वो बेटर फ्यूल है Wood से, ऐसा क्यों है? यानी कि लकड़ी से अच्छा जो Charcoal है वो क्यों होता है, तो इसके बारे में पढ़ेंगे। तो जो Wood है, पहले तो हम Wood के बारे में जान लेते हैं। जो Wood है वो एक मिक्सचर होता है, कार्बन कंपाउंड्स का मिक्सचर ये होता है जिसके अंदर कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन हमारे होते हैं। अब जब आप Wood को हीट करते हैं, आपने Wood को हीट किया यानी कि इसको हीटिंग देना स्टार्ट की, या कहीं कि आप इसको बर्न करने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये सभी इसके अंदर जो कार्बन कंपाउंड्स हैं, जो कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, ये जो सभी हमारे कंपाउंड्स हैं, अगर हम एक तरह से बात करें, या सभी जो एटम्स हैं वो जो है हमारे ऑक्सीजन के साथ मिलकर हीट को नहीं प्रोड्यूस करते। यानी कि देखिए, जब भी आप बर्निंग करते हैं, इसको ऐसे समझिए, जब भी आप बर्निंग करते हैं तो आपको एयर की ज़रूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि एयर के अंदर हमारी ऑक्सीजन होती है। तो बर्निंग करने से जब भी किसी फ्यूल को आप बर्न करते हैं तभी आपको हीट एनर्जी मिलती है, ऐसा है। तो एयर की ज़रूरत है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही वो बर्न कर पाएगा जो भी फ्यूल है। हीट आप दे रहे हैं उसको बर्न करने के लिए, तो तभी वो फ्यूल जलेगा और अपना जो हीट देगा। अब देखिए, आपने Wood को हीट किया, लेकिन जो इसके अंदर कार्बन कंपाउंड्स थे, जैसे कार्बन, हाइड्रोजन और जो ऑक्सीजन हो गए, ये जो सारे एटम्स होते हैं इनके, ये कंबाइन नहीं करते ऑक्सीजन के साथ। तो यानी कि प्रॉपरली ये ऑक्सीजन के साथ कंबाइन नहीं करते, जिससे उस मात्रा में हीट प्रोड्यूस नहीं होती जिस मात्रा में हमें चाहिए। एक तरह से आप कह सकते हैं इसकी जो एफिशिएंसी है, अगर हम Wood की बात करें, काफ़ी लो होती है, लो एफिशिएंसी, काफ़ी कम एफिशिएंसी है एज़ कंपेयर टू Charcoal. लेकिन जब आप Charcoal को बर्न करते हैं, Charcoal को आपने बर्न किया, तो Charcoal के बर्न करने से क्या होगा, जो सारे कार्बन एटम्स हैं, जो भी कार्बन के एटम्स हैं, जैसे कि हमने Wood के अंदर देखा, जो भी इसके अंदर कार्बन के एटम होंगे Charcoal के अंदर, वो ऑक्सीजन के साथ प्रॉपरली मिक्स हो जाएंगे या कहेंगे कंबाइन हो जाएंगे और कंप्लीटली बर्निंग देंगे और हीट को प्रोड्यूस करेंगे। अब यहाँ पे कंप्लीट बर्निंग हुई है एक तरह से Charcoal के अंदर, क्योंकि ऑक्सीजन का पूरा यूज़ किया गया है हर एक कार्बन कंपाउंड के द्वारा। तो इसलिए जो Charcoal है उसकी काफ़ी एडवांटेजेस हैं, तो वो हम देख लेते हैं कौन-कौन सी एडवांटेजेस हैं इसकी। तो सबसे पहली एडवांटेज, ये आप बेसिक तो समझ गए हैं, तो सबसे पहली जो एडवांटेज रहेगी इसके अंदर, हाई कैलोरीफिक वैल्यू। जो Charcoal है उसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है, अब कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है, जब आप किसी को बर्न करते हैं कितनी मात्रा में वो हीट को प्रोड्यूस करता है, तो इसकी हाई कैलोरीफिक वैल्यू है। Charcoal की बात कर रहे हैं, यानी कि ज़्यादा एनर्जी हम प्रोड्यूस करेंगे जब आप इसको बर्न करेंगे। मान लीजिए आप एक ग्राम Charcoal ले लें और एक ग्राम आप Wood ले लें, ये आपने ले ली Wood लकड़ी, और यहाँ पे आपने ले लिया Charcoal. तो यहाँ पर जो हीट प्रोड्यूस होगी वो ज़्यादा होगी और यहाँ पर जो हीट प्रोड्यूस होगी इसके कंपैरिजन में ही वो कम होगी, तो ये ध्यान रखना है। यानी कि लगभग जो है अगर हम Charcoal की बात करें, यहाँ पर जो हीट प्रोड्यूस होती है वो डबल होती है एज कंपैरिजन टू Wood. अगर दूसरी एडवांटेजेस की बात करें Charcoal की, इसके थ्रू जो कोई स्मोक भी प्रोड्यूस नहीं होता, स्मोक की प्रोडक्शन बिल्कुल भी नहीं होती जब आप इसको जलाते हैं। लेकिन Wood में ऐसा है, लकड़ी को जलाते हैं तो स्मोक आपने देखा होगा प्रोड्यूस होता है। Charcoal जो होता है काफ़ी हल्का होता है और कम्पैक्ट होता है, यानी कि आप इसको कहीं भी ले जा सकते हैं, थोड़े से थोड़ी सी को भी आप, क्योंकि हाई कैलोरीफिक वैल्यू है, बर्न करके अच्छी हीट ले सकते हैं। लेकिन Wood है बड़ी बड़ी होते हैं, बड़े बड़े आपने देखे होंगे, इसके जो लकड़ियाँ होती हैं तो वो आपको ले जानी पड़ती हैं, कैरी करने में मुश्किल होती हैं। तो वो सारी चीज़ें इसको एडवांटेज देती हैं कि Charcoal लाइट है, कॉम्पैक्ट है, ईजी टू हैंडल है आप कह सकते हैं। तो ये इसके फ़ायदे हैं। उसके बाद ये जो है विदाउट फ्लेम्स जो है बर्न होता है, जो Charcoal है इसके अंदर फ्लेम प्रोड्यूस नहीं होती। तो जहाँ पर इस तरह की हमें रिक्वायरमेंट चाहिए कि जहाँ फ्लेम नहीं प्रोड्यूस हो तो वहाँ पे आप इसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन Wood के अंदर जो है फ्लेम प्रोड्यूस होती ही होती हैं। तो यहाँ पर देखिए, यह कह सकते हैं कि जो Charcoal है बेटर जो है ऑप्शन है फ्यूल की जगह अगर हम देखें Wood से कंपेयर करें। लेकिन आपको Charcoal ज़्यादा मात्रा में चाहिए, क्योंकि अगर हम बात करें एक के जी ऑफ Wood की, अगर आप एक किलोग्राम लकड़ी की बात करें, उसके कंपैरिजन में अगर हम Charcoal की बात करें तो एक के जी Wood से डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन के द्वारा बस 0.25 किलोग्राम ऑफ Charcoal ही बन पाता है। यानी कि आपको जो Wood, अगर एक के जी Wood का Charcoal बनाने जाएं तो 0.25 के जी ऑफ Charcoal ही बन पाता है। तो इसके कंपैरिजन में देखें Charcoal आपको ज़्यादा चाहिए और जो Wood है वो आपकी कम हो जाएगी। यानी कि यहाँ पे एक किलोग्राम जो है ये बहुत ज़्यादा अमाउंट है Wood की, लेकिन अगर आप Charcoal को देखें तो ये तो हमारा 0.25 किलोग्राम ही है उसी एक किलोग्राम के अंदर, तो ये तो आपको बहुत ज़्यादा चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पर ये एक थोड़ा सा डिसएडवांटेज है। लेकिन बाकी के जो सारे इसके एडवांटेजेस हैं, अगर हमें ये चीज़ें चाहिए Charcoal के high calorific value, smoke production ना होना, फ्लेम का प्रोडक्शन ना होना, लाइट और कॉम्पैक्ट, ईजी टू हैंडल, ये सारे एडवांटेजेस रहती हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।